केंद्रिय संस्कृति एवं परियटन मंत्री गजिंद्र शिंग सेकाउत ने का कि भारत में परियटन के असीम संभावना है आज भी दुनिया के देशों में भारत परियटन का एक बड़ा केंद्र है आने वाले समय में जिस तरह भारत के प्रति आकर्षण पूरी दुनिया का बढ़ रा है प्रधानवंत्री नरिंदर मोधी के नेतरोथ में भारत विक्सित हो रहा है पूरी दुनिया कोटु हल की दरश्टी से भारत को देख रही है भारत दुनिया का सबसे बड़ा टूरिज्म मार्केट और डेस्टिनेशन बने वाला है शेकाउतने का कि हमने अभी एक चैलेंज फ्लोट किया है जिसमें देशवर के लोगों से अपील की है कि वो अपने अनुकूल और अनुरूप जो बैस्ट टूरिष्ट डेस्टिनेशन ह जिसको वो मानते हैं अपने शेत्र या देश का कोई भी उस पर वोट करें अधिक्तम वोट्स जिन डेस्टिनेशन को मिलेंगे उनको हम हॉलिस्टिक तरीके से प्रधान मंत्री के नेत्रुत में डेवलप करेंगे ताकि आने वाले समय में वो वर्ल्ड क्लाश टूरिष्ट डेस्टिनेशन बन सके केंद्रिय मंत्री शेकावत सूर्सागर विदैक देविंद्र जोशी की माता जी राधा देवी के निदन पर आईजित शोकसभा में शामिल हुए पुषपांजली अर्पित कर दिवंगता आत्मा की शांती के लिए परमात्मा से प्रात्ना की परिव शेकावत सुबह गर्माने लोगों से मिले, पुलिस ने गार्ड ओफ ओनर दिया, उन्होंने कारकरताओं से मिलकर सभी के अवाओ अभ्योग सुने और यता संबहु समश्याओं के निराकरण का प्रियास किया पाली को भी बहुत रात मिलेगी निश्यत रूप से जोद्पूर का ओध्यों की विकास हो, ये बरती जिन्ता पार्टी के संकल्प पत्र में, दोशना पत्र में भी था और हमने चुनाव के समय में भी इस पर कहा था बारत सरकार ने जब मानि मोदी जी के आशिरवाद से देश में चौदा जगए ऐसे इंडिस्ट्रिल कोरिदोर बनाने की बात की तब हम सब में मिलकर के प्रियास किया कि जोद्पूर को भी ये सौगात मिले राजस्तान का दूसरा बड़ा शेहर होने के नाते आद्यों की क्विकास की सारी संभावना और जिसनी भी आवश्यक्त हैं हो सकती है जमीन की ऊर्जिया की पानी की और उसके अतरिक इंडिस्ट्रियस्नेस की राव माटिरियल्स की व करता हूं कि उन्होंने इस सफलता के लिए ये जोद्पूर को आशिरवाद मिल सेके इसके लिए पूरी करें समय है अभी अर्याना की चुनाव की घोष्णा होने दीजिए बारतिये जन्ता पर्टी के वेले एक चुनाव के लिए तैयारी करके और चुनाव में लड़ने व अब्यान करते हैं और यह अपने देखा बारतियांता पार्टी का सदस्यता अभियान चल रहा है और देश भर में सदस्यता अभियान चल रहा है और राजिस्तान में भी असीम संभावना है आज भी दुनिया के देशों में भारत परेटल का एक बढ़ा केंद्र भी है और आने वाले समय में जिस तरह से भारत के प्रती आकर्शन सारी दुनिया का बढ़ रहा है मानि मोधी जी के नेत्रतों में जिस तरह से भारत विक्सित हो रहा है निश्चित रूप से पूरी दुनिया भारत की तरफ कौतोहल की द्रिश्टी से देख रही है। दूसरी तरफ समानि प्रदानमंति जी की नीतियों के चलते वे जिस तरह से भारत में मध्यम वर्ग बढ़ा है। 25 करोड लोग गरीबी की रेखा से बाहर निकल पाए। भारत की एस्पारेशनल क्लास जो है भारत के टुरिजम की ताकत को इजाफा देने वाली है। जो लोग वर्षों से सदियों से पीडियों से जो लोग गरीबी का दंश चेल रहते हैं उनकी दबीवी उतकंठाएं अब उजागर होंगी। और वह भारत को जानने भारत की संस्क्रतिक की विवेदिता को पहचानने के लिए देश परियाटन के लिए निकलेंगे। भारत दुनिया का सबसे बड़ा टुरिजम मर्केट और डेस्टिनेशन इन दोनों के रूप में बनने वाला है और संभाणी प्रगान मंतुजी की नेतरों में हम इस दिशा में इंसा स्ट्रक्चर ग्रोथ किस तरह से हो हॉलिस्टिक डवलपमेंट किस तरह से हो हमने अभी प्रवाबमेंट को मिलेंगे उनको हॉलिस्टिक तरीके से चुझान मंतुजी के नित्रति में डवलप करेंगे ताकि आने वाले समय में वर्ल्ड क्लास देस्टिनेशन बन सकते हैं